हेलो एवरीवन, आप सबका Online Study Point पे बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो हमारा सेशन होगा वो सामान्य ज्ञान से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होंगे। तो आप लोग अपना जो स्कोर है 50 में आपने कितने क्वेश्चन सही किए वो कमेंट सेक्शन में बताइएगा और आपको सेशन कैसा लगा वो भी बताइएगा। और अपने फ्रेंड्स को वीडियोस ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दीजिएगा जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें और इसका लाभ उठा सकें। तो आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक करिएगा और subscribe करिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो अब मैं अपने सेशन को स्टार्ट करती हूँ। पहला क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन योजना द्वारा संविधान में सभा, सभा में कुल कितने सदस्य थे? देखिए कि हम लोगों को पता है कि जब हमारा संविधान सभा बना तो वो पूरा कैबिनेट मिशन योजना के तहत ही बनाया गया, यानी कि जो जो कैबिनेट मिशन में कहा गया था वही वही हमारे संविधान सभा में बनाया गया। देखिए कैबिनेट मिशन ने ये कहा था कि हमारे संविधान सभा में कुल टोटल 389 सदस्य होने चाहिए, ठीक है। कितने सदस्य? 389 सदस्य होने चाहिए और उसमें से 292 इसमें प्रांतों के होंगे और 93 देसी रियासत के होंगे और 4 जो है वो कमिश्नर क्षेत्रों से चुने जाएंगे, ठीक है। यानी 389 में 292 प्रांतों के लिए, 93 जो है देसी रियासत के लिए और 4 जो है वो कमिश्नर क्षेत्रों के लिए चुने गए। और कैबिनेट मिशन ने कहा जितने भी सदस्य चुने जाएंगे वो क्या है, प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुने जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग ये जरूर याद कर लीजिएगा कि जितने भी सदस्य चुने गए थे वो किसके द्वारा चुने गए थे, प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा। तो इसमें पूछा गया क्वेश्चन में कैबिनेट मिशन योजना द्वारा संविधान में कुल कितने सदस्य थे, तो टोटल कितने सदस्य थे, 389। अगर आपसे पूछा जाता है कि प्रांतों के कितने सदस्य थे तो आप बताएंगे 292, और अगर पूछा जाता है कि देसी रियासत के तो आप बताएंगे 93, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन आपका कंप्लीट हुआ। सेकेंड क्वेश्चन है, संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए 292 सदस्यों का निर्वाचन होना था, इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि, प्रतिनिधि निर्वाचित हुए? तो हमने आपको बताया कि 389 में 292 कहाँ से चुने गए, प्रांतों के द्वारा, 93 देसी रियासत के द्वारा और 4 कमिश्नर क्षेत्रों के द्वारा, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि जब प्रांतों के 292 चुने गए उसमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित हुए, तो देखिए 292 में 208 प्रतिनिधि कितने, किसके लिए निर्वाचित हुए, कांग्रेस के, ठीक है। तो 292 में 208 सदस्य जो हैं कांग्रेस के, कांग्रेस के निर्वाचित होकर आए थे। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, बी होगा। थर्ड क्वेश्चन है, 1947 में पुनर्गठन के बाद संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? देखिए 1946 में एक बार संविधान सभा का गठन हुआ, किस, किसके द्वारा, कैबिनेट मिशन योजना के द्वारा, ठीक है, कैबिनेट मिशन योजना के द्वारा। उसके बाद 1947 में फिर से पुनर्गठन हुआ संविधान सभा का, ठीक है, फिर से सदस्यों की संख्या बता, मतलब कि, अ, जितने भी सदस्य कैबिनेट मिशन में थे उसके, उससे कम सदस्य जो है हमारे जब संविधान सभा का पुनर्गठन हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में उतने रह गए हैं, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है आपसे कि उन्नीस सौ सैंतालीस में पुनर्गठन जब हुआ तब संविधान सभा में कुल टोटल कितने सदस्य थे? तो इसका आंसर क्या होगा? देखिए पहले कितने थे? तीन सौ नवासी थे, लेकिन पुनर्गठन के बाद ये उन्नीस सौ छियालीस में थे कैबिनेट मिशन योजना के द्वारा, लेकिन जब पुनर्गठन हुआ तो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ, ठीक है। तो कुल टोटल कितने सदस्य रह गए? टू नाइन्टी नाइन सदस्य, ठीक है, टू नाइन्टी नाइन सदस्य टोटल रह गए उन्नीस सौ सैंतालीस में पुनर्गठन के बाद। और दो सौ मतलब टू नाइन्टी नाइन में टू ट्वेंटी नाइन जो है प्रांतों के और सेवेंटी जो है देसी रियासत के, ठीक है। तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि दो सौ निन्यानबे में प्रांतों के लिए कितने सदस्य का निर्वाचन हुआ, तो उसके लिए दो सौ उनतीस सदस्य, ठीक है, प्रांतों के लिए, और सत्तर जो है देसी रियासत के। तो इसका करेक्ट आंसर होगा टू नाइन्टी नाइन। फोर्थ क्वेश्चन है, पुनर्गठन होने के बाद देसी रियासतों के कितने प्रतिनिधि थे? तो हमने आपको बताया कि टू नाइन्टी नाइन सदस्य थे, उसमें से दो सौ उनतीस किसके थे? प्रांतों के लिए, और सेवेंटी जो है वो देसी रियासत के लिए थे। तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? सत्तर, यानी कि देसी रियासत के लिए टोटल कितने सदस्य थे? सत्तर सदस्य थे, सेवेंटी। फिफ्थ क्वेश्चन है, पुनर्गठन संविधान सभा में प्रांतों के लिए कितने सदस्य निर्वाचित हुए थे? तो देसी रियासत के लिए सत्तर थे और प्रांतों के लिए टू ट्वेंटी नाइन, ठीक है, टू ट्वेंटी नाइन इसका करेक्ट आंसर होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा B two twenty nine. Six question है, भारतीय संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? तो हम लोगों को पता ही है कि जो हमारे संविधान सभा का जब गठन हुआ था तो उन्नीस सौ छियालीस में कैप्टन मिशन योजना आई, ठीक है, उन्नीस सौ छियालीस में। तो हमारी जो संविधान सभा में कैप्टन मिशन योजना में जो जो बताया गया वही हमारे संविधान सभा के लिए फॉलो किया गया, ठीक है। तो हमारे संविधान सभा का गठन किसके द्वारा किया गया? कैबिनेट मिशन योजना उन्नीस सौ छियालीस के द्वारा किया गया। देखिए कैबिनेट मिशन ने बताया था कि तीन सौ नवासी सदस्य होने चाहिए, तो हमारे यहाँ थ्री एट्टी नाइन सदस्य थे संविधान सभा में, और बताया कि जो सदस्य चुने जाएँ वो प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा चुने जाने चाहिए। तो वही हुआ कि जितने सदस्य चुने गए तीन सौ नवासी वो प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित हुए। इसका करेक्ट आंसर जो है डी, यानी कि कैबिनेट मिशन योजना के द्वारा हमारे संविधान सभा का गठन हुआ। सेवेंथ क्वेश्चन है, संविधान निर्माती सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए जब हमारी संविधान सभा बनी तो उसमें विभिन्न प्रकार की समितियां थी। झंडा समिति थी, कार्य संचालन समिति थी, प्रारूप समिति, संघ समिति थी, मतलब अल्पसंख्यक समिति थी, कई प्रकार की समितियां थी। तो इसमें पूछा झंडा समिति की। देखिए इसमें अगर ऑप्शन में राजेंद्र प्रसाद आएगा तो हम लोग राज, राजेंद्र प्रसाद को क्या करेंगे, करेक्ट आंसर मानेंगे, ठीक है, राजेंद्र प्रसाद को करेक्ट आंसर मानेंगे। लेकिन अगर राजेंद्र प्रसाद नहीं रहता है, जेबी कृपलानी रहता है, तो जेबी कृपलानी जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। बहुत जगह कंफ्यूजन है जेबी कृपलानी और राजेंद्र प्रसाद में, लेकिन अगर राजेंद्र प्रसाद रहेगा और जेबी कृपलानी रहेगा तो आप लोग करेक्ट आंसर जो है राजेंद्र प्रसाद को मानेंगे, और अगर राजेंद्र प्रसाद नहीं है, जेबी कृपलानी है, तो आप लोग करेक्ट आंसर जेबी कृपलानी को मानेंगे।
देखिए जेबी कृपलानी तो आपके झंडा समिति के थे, के एम मुंशी जो थे वो कार्य संचालन समिति के थे, बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति के थे और जवाहरलाल नेहरू जो थे वो संघ समिति के थे। इसी प्रकार हमने तीन चार समितियों को इस क्वेश्चन के माध्यम से रख लिया। आठवां क्वेश्चन है, संविधान सभा में प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी थी? देखिए प्रारूप समिति बनी हमारे संविधान सभा में, उसके कुल टोटल सात सात सदस्य थे और इसके अध्यक्ष कौन थे? बी आर अंबेडकर थे। कौन थे? बी आर अंबेडकर जी इसके अध्यक्ष थे। बी आर अंबेडकर के द्वारा प्रारूप समिति का गठन हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा सेवन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सेवेंथ होगा। तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि प्रारूप समिति में कुल टोटल सदस्यों के नाम बताइए, कौन-कौन सी प्रारूप समिति के सदस्य नहीं है। तो प्रारूप समिति के सदस्यों के नाम मैं बताती हूँ। देखिए अध्यक्ष तो बी आर अंबेडकर थे, ठीक है, पहले थे बी आर अंबेडकर। सेकंड कौन थे? अयंकर थे, ठीक है, आप लोग शॉर्टकट में नाम याद रखिएगा, अयंकर, ठीक है। और थर्ड कौन थे? अय्यर जी थे। फोर्थ कौन थे? के एम मुंशी थे। और चौथा कौन थे? देखिए फोर्थ मैंने बता दिया। फिफ्थ कौन थे? सादुल्ला थे। और सिक्स कौन थे? देखिए B L Mitra. B L Mitra कौन, कितने नंबर पर थे? सिक्स नंबर पर। लेकिन बी एल मित्र किसी कारणवश जो है वो संविधान, वो प्रारूप समिति को छोड़ देते हैं, तो उनके स्थान पे कौन आ जाते हैं? माधव राव आ जाते हैं, ठीक है, माधव राव। तो आपसे ये पूछ सकता है कि बी एल मित्र की जगह पे कौन आ गया था, तो माधव राव आ गए थे। सेवेंथ कौन है? खेतान जी थे। लेकिन खेतान जी की मृत्यु हो जाती तो उनके स्थान पर कौन आ जाते हैं? कृष्णाचारी आ जाते हैं, ठीक है, कृष्णाचारी। तो इस प्रकार हमने सात सदस्यों को चुना। अगर आ, मतलब देखा, अगर आपसे पूछा जाए कि क्या सात सदस्य में जवाहरलाल नेहरू थे, तो आप बताएंगे जवाहरलाल नेहरू नहीं थे। तो आप लोग एक बार रिवाइज कर लीजिएगा कौन कौन थे। देखिए अंबेडकर अध्यक्ष थे, आयंकर जो थे वो भी थे, के एम मुंशी थे, अय्यर थे, सादुल्ला थे, बी एल मित्र की जगह माधव राव थे और खेतान की जगह कौन थे? कृष्णाचारी थे। तो इस प्रकार टोटल सात सदस्य थे हमारे प्रारूप समिति में। नौवां क्वेश्चन है, संविधान सभा की प्रथम बार बैठक कब हुई थी? देखिए जब प्रथम बार जो बैठक है वो हमारे संविधान सभा की 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, ठीक है, और दूसरी बैठक 13 दिसंबर 1946 को हुई थी। तो इस प्रकार हमने ये वाला क्वेश्चन देखा। अब हम टेंथ क्वेश्चन पर चलते हैं। टेंथ क्वेश्चन है हमारा, प्रारूप समिति की नियुक्ति कब हुई थी? देखिए जो प्रारूप समिति है उसकी नियुक्ति हुई थी 29 अगस्त 1947 को प्रारूप समिति की नियुक्ति हुई थी। देखिए प्रारूप समिति की नियुक्ति कौन किया था? बी आर अंबेडकर ने किया था। और ये कब हुई थी? 29 अगस्त 1947 को हुई थी। आपसे ये भी पूछ सकता है कि प्रारूप समिति में कितने सदस्य थे, तो टोटल सात सदस्य थे और उसमें से बी एल मित्र की जगह कौन चुना गया? माधव राव, और खेतान की जगह कृष्णाचारी, ठीक है। तो इस प्रकार हमने प्रारूप समिति से सारे क्वेश्चंस को देखा। अब हम ग्यारहवें क्वेश्चन पर चलते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो यहाँ पर कुल नहीं होगा, महिला सदस्यों की संख्या, ठीक है, महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो भारतीय संविधान में महिला सदस्यों की संख्या पंद्रह थी। टोटल कितने महिलाएं थी? पंद्रह महिलाएं थी।
बारहवां है, भारत क्या है? एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र है, हिंदू मुस्लिम राष्ट्र है, या इनमें से कोई नहीं। देखिए जो भारत है वो धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। आखिर भारत को धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र क्यों कहते हैं, इस पर हम विचार करते हैं। देखिए धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र का मतलब होता है यहाँ पे जो सरकार है उसका कोई धर्म नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा नहीं कि हिंदू को सरकार अलग से कोई रूल बना रही, नियम बना रही, योजना बना रही और मुस्लिम के लिए अलग योजना बना रही। जो योजना बनेगी वो सारे लोगों के लिए बराबर होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो धर्म है वो किसी भी एक धर्म को सरकार के द्वारा नहीं माना जाता, उनके लिए सभी धर्म बराबर हैं, यानी सरकार का कोई अपना एक धर्म नहीं होता है। तो इसीलिए भारत का एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। तेरहवां है, भारत को गणतंत्र क्यों कहते हैं? तो पहले हम गणतंत्र का मतलब जानते हैं कि भारत को गणतंत्र क्यों कहते हैं। देखिए गणतंत्र का मतलब ये होता है कि हमारे यहाँ क्या होता है, वंशानुगत शासक नहीं होता है, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि हमारे यहाँ की राष्ट्रपति चुना गया, ठीक है, राष्ट्रपति के बाद राष्ट्रपति का जो पुत्र होगा वो भी राष्ट्रपति बनेगा, पुत्र का जो पुत्र होगा वो भी राष्ट्रपति बनेगा, ऐसा हमारे यहाँ नहीं होता है। लेकिन ब्रिटेन में क्या होता है, वहाँ पे वंशानुगत शासक होता है, यानी कि जो अगर मान लीजिए कोई महाराजा बनता है वहाँ का, तो उसका जो बेटा होगा वो भी महाराजा बनेगा। लेकिन हमारे यहाँ वंशानुगत शासक नहीं है, इसीलिए क्या है, भारत एक गणतंत्र राष्ट्र है। तो यहाँ पर जो भी निर्वाचित होता है राष्ट्रपति जो है वो एक निश्चित अवधि के लिए निर्वाचित होता है। अगर पाँच साल के बाद फिर राष्ट्रपति का चुनाव होगा, उसके बाद फिर सेकेंड जो होगा दूसरे को मौका मिला जाएगा, ठीक है, मिलेगा। तो इसीलिए हमारे क्या है, गणतंत्र राष्ट्र है हमारा भारत जो है। तो इसका डी ऑप्शन जो होगा वो सही होगा। इसमें लिखा हुआ है राज्य का प्रमुख निर्धारित अवधि के लिए निर्वाचित होता है। ऐसा नहीं कि जो एक बार निर्वाचित हो गया वो पूरे मतलब साल के लिए, पूरे जन्म जिंदगी के लिए हो गया, ऐसा हमारे यहाँ नहीं होता है। एक निश्चित अवधि के लिए कोई भी सदस्य होता है वो निर्वाचित होता है, कोई भी सरकार जो बनती है वो एक निश्चित अवधि के लिए होती है, ठीक है। फिर से चुनाव होता है, फिर से फिर दूसरा दूसरे को मौका मिलता है। चौदहवां क्वेश्चन है, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ क्या है? तो हमने भी आपको बताया कि यहाँ भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, इसीलिए क्या है, भारत एक गणतंत्र राष्ट्र है। फिफ्टीन क्वेश्चन है, ऋग्वैदिक काल में विवाह कितने प्रकार के होते थे? देखिए ऋग्वैदिक काल में विवाह जो है आठ प्रकार के होते थे, तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो आठ होगा। सिक्सटीन है, किस विवाह में कन्या के साथ बैल दिया जाता था? देखिए आर्ष विवाह है, ठीक है, आर्ष विवाह। आर्ष विवाह में क्या होता था, कन्या के साथ बैल को दिया जाता था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, बी होगा, आर्ष विवाह। सेवेंथ सेवनटीन क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के उत्तरी सीमा पर कौन सी सीमा है? इसमें आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, तो मैं आपको सारी सीमाएं बता देती हूँ। ये उत्तरी है, ये पूर्वी है, ये पश्चिमी है और ये दक्षिणी। देखिए उत्तर में मांडा है जो कि जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, और दक्षिणी में कौ-, कौन सा है, दैमाबाद। दैमाबाद दक्षिण में है जो कि महाराष्ट्र में है। और आपका पश्चिम में कौन सा है, पश्चिम में सुतकांगेडेर है जो कि बलूचिस्तान में है, इंडिया में नहीं है। और पूर्वी में कौन सा है, आलमगीरपुर है। आलमगीरपुर जो है वो हमारे यूपी में, ये मेरठ के पास आलमगीरपुर है। तो उत्तरी सीमा में क्या है, मांडा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, मांडा।
एटीन क्वेश्चन है, मांडा किस नदी के किनारे है? तो मांडा जो चेनाब नदी के किनारे है, ठीक है, उत्तर की सीमा है और चेनाब नदी के किनारे हमारा मांडा है। नाइनटीन क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता के किस स्थल में घरों में कुआं के अवशेष मिले? देखिए जब सिंधु सभ्यता की खोज हुई तो वहाँ पे घरों में मोहनजोदड़ो एक स्थान है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, मोहनजोदड़ो का मतलब होता है मृतकों का टीला। वहाँ पे क्या है, हमें घरों में कुएं का अवशेष मिला। देखिए जो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था, विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ था, ठीक है, विशाल स्नानागार। तो विशाल स्नानागार जो है वहीं पर क्या हुआ था, हमारे यहाँ हमारे मोहनजोदड़ो में स्नानागार, जहाँ पे स्नानागार था उसी के बगल में कुएं के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, मोहनजोदड़ो। ट्वेंटी क्वेश्चन है, हड़प्पा की मुहरों पर किस जानवर की आकृति अंकन नहीं हुआ था? तो हड़प्पा के जो मुहर थे उसमें बाघ, हाथी, गैंडा, चीता सबके थे, लेकिन क्या हुआ, हिरन के भी थे, लेकिन जो है शेर के साक्ष्य कहीं भी हमें देखने को नहीं मिलते। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, शेर। देखिए हाथी के थे, गैंडा के थे, बाघ के थे, हिरन के थे, लेकिन मुहरों में कहीं भी शेर का जिक्र नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा में कौन सा नगर गुजरात में है? तो गुजरात में हमारा लोथल है, ठीक है, लोथल बंदरगाह जो है वो गुजरात में है। ये लोथल क्या है, बंदरगाह है। और धौलावीरा भी एक स्थान है, वो भी क्या है, गुजरात में। तो आपसे कभी कभी धौलावीरा भी पूछ लेता है, तो धौलावीरा भी कहाँ पर है, गुजरात में ही है। ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन से हैं? हम लोगों को पता है कि हमारे यहाँ चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। वैसे तो पहले यह ऋग्वेद है, फिर सामवेद है, फिर यजुर्वेद है और फिर अथर्ववेद है, ठीक है। तो उसमें से सबसे प्राचीन पूछा गया तो सबसे प्राचीन जो है वो ऋग्वेद है। ऋग्वेद में दस मंडल हैं, ठीक है, तो सबसे प्राचीन क्या है, ऋग्वेद है। ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, वैदिक युग में यौ किसे कहते थे? तो यौ का मतलब होता है जौ, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। जौ जो है उसे क्या कहते थे वैदिक काल में लोग, यौ कहते थे। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, हड़प्पा में जल प्रबंधन का उचित प्रणाली कहाँ पर मिलता है? तो धौलावीरा एक स्थान है जो कि गुजरात में है, ठीक है, कहाँ पर है, गुजरात में। वहाँ से क्या मिलता है, जल प्रबंधन की उचित प्रणाली, ठीक है। वहाँ पे जो जल प्रबंधन है वहाँ पे बड़े-बड़े बांध हैं जिसके द्वारा जल को रोका जाता है और वहाँ से ही हमें पता चलता है कि वहाँ पे जल प्रबंधन का बहुत ही अच्छा समुचित व्यवस्था की गई है। इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ए होगा, धौलावीरा। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, पशुपालन का ज्ञान किस काल में हुआ था? देखिए हमारे यहाँ तीन काल थे, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नौ पाषाण काल, ठीक है। तो उसमें क्या था, हड़प्पा सभ्यता में तीन काल थे। तो जो हमारे यहाँ जो पूरा पाषाण काल था उसमें किसी भी चीज़ का ज्ञान नहीं था, वो लोग बस जो भी मिल जाता था उसी का यूज करते थे शिकार करने के लिए, शिकार वो लोग करते थे।
और जो मध्य पाषाण काल था उसमें लोगों को जानवर पालने की विधि आ गई, ठीक है, पशुपालन का ज्ञान हो गया। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा मध्य पाषाण काल। और नौ पाषाण में किसान जो है वो खेती कृषि करने लगे, ठीक है, सॉरी किसान नहीं, लोग क्या है कृषि करने लगे। तो जब पशु हो जाएगा तो लोग कृषि करने लगेंगे, तो पशु का मध्य पाषाण का मध्य पाषाण काल में था और नौ पाषाण काल में कृषि का ज्ञान लोगों को हो गया था। तो आपसे पूछ सकता है कि भाई कृषि का ज्ञान कब हुआ था, तो बताइएगा नौ पाषाण काल में, और मध्य पाषाण काल में पशुपालन का साक्ष्य मिला। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है, आदमगढ़ और बागौर किस काल से संबंधित है? तो हमारा जो मध्य पाषाण काल है वहाँ से आदमगढ़ और बागौर जो है वो मिलते हैं। देखिए आदमगढ़ और बागौर से पशुपालन के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, किसके? पशुपालन के साक्ष्य। तो एग्जाम में कई बार आपसे पूछ सकता है कि पशुपालन के साक्ष्य मध्य पाषाण काल में किस स्थान पर मिले हैं, तो आपको ऑप्शन में देगा। तो अगर आदमगढ़ और बागौर है तो आप उसको क्या करिएगा, टिक मार दीजिएगा। कई बार ये यूपी पीसीएस में पूछा गया ये क्वेश्चन, तो इसलिए आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, twenty six question. Twenty seven, twenty seven question है, सिंधु सभ्यता में चनुदड़ों से क्या प्राप्त हुआ है? चनुदड़ो एक स्थान है सिंधु सभ्यता में, तो वहाँ से सजने संवरने के सामान प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो सजने संवरने के सामान कहाँ से प्राप्त हुए? चनुदड़ों से प्राप्त हुए हैं। इसकी खोज कौन किया था? मैके ने किया था चनुदड़ों की, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट आंसर है। जल प्रबंधन का हमने बताया था धौलावीरा, बंदरगाह आपका लोथल है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन है, आलमगीरपुर कहाँ है? तो हमने आपको बताया था ये पूर्वी सीमा है, यहीं पे क्या है, आलमगीरपुर है, ठीक है, आलमगीरपुर ये कहाँ पे है? यूपी में है। और किस इस स्थान पे यूपी के? मेरठ में है, ठीक है, मेरठ में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? यूपी। अगर यूपी के आ, मेरठ देता है और कोई शहर देता है तो आपका टिक किस पे लगेगा? मेरठ पर होगा। यूपी के मेरठ में आलमगीरपुर है और ये जो है पूर्वी सीमा पर स्थित है। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम का तीसरा संस्करण कहाँ हुआ था? तो देखिए खेलो इंडिया यूथ गेम का तीसरा संस्करण हुआ था गुवाहाटी में, और इसमें जो महाराष्ट्र है वो फर्स्ट पोजीशन पर थी, ठीक है, फर्स्ट पोजीशन किसकी थी? महाराष्ट्र की। तो डी जो इसका गुवाहाटी जो है वो करेक्ट आंसर होगा। थर्टी क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम में प्रथम स्थान पाने वाला राज्य कौन था? तो महाराष्ट्र जो था वो प्रथम स्थान पाने वाला राज्य था। देखिए आज का जो करंट अफेयर इसमें है वो जनवरी के डाले गए हैं 2020 के। तो आप लोग जो हमारा नेक्स्ट सेशन होगा उसमें फरवरी 2020 के डाले जाएंगे, तो आप लोग प्लीज़ रिवाइज करके आइएगा नेक्स्ट वाला जो सेशन होगा उसमें फरवरी के। तो आप लोग को जितने भी करंट पढ़े हैं तो देखिए आपको याद है कि नहीं है इसके, इस क्वेश्चन के माध्यम से। तो इसमें प्रथम स्थान कौन सा देश पाया, कौन सा राज्य पाया था? महाराष्ट्र पाया था, ठीक है। और हुआ कहाँ था? गुवाहाटी में हुआ था।
थर्टी फ़र्स्ट क्वेश्चन है, global social mobility index report में भारत का स्थान क्या था? तो इसमें भारत का स्थान क्या था? छिहत्तर था। और टोटल कितने देश थे? बयासी देश थे। और फर्स्ट कौन था? डेनमार्क था। डेनमार्क जो था वो फर्स्ट पर था। तो देखिए ये कौन कंडक्ट करवाता है, जैसे कि हर एक चीज़ को कंडक्ट करवाने वाला एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, ठीक है। तो ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स को कंडक्ट कराने वाला कौन सा कौन करवाया था? डब्ल्यू ई एफ फोरम। तो डब्ल्यू ई एफ का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है। वो क्या कंडक्ट करवाया था? ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स। यहाँ पे इंडेक्स होगा, इंडिया नहीं होगा, इंडेक्स होगा, ठीक है। तो इंडेक्स को कौन करवाया था कंडक्ट? डब्ल्यू ई एफ के द्वारा कंडक्ट करवाया गया था। तो आपसे कई बार ये पूछ सकता है कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा करवाया गया था कि डब्ल्यू ई एफ द्वारा करवाया गया था। कई प्रकार के ऑप्शन देके आपको कंफ्यूज कर सकता है। तो आप बताएंगे डब्ल्यू ई एफ के द्वारा करवाया गया था। और डब्ल्यू ई एफ का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम होता है। और इसमें भारत का स्थान छिहत्तर था, टोटल बयासी देशों ने पार्टिसिपेट किया था और डेनमार्क जो था वो फर्स्ट पोजीशन पर था। आपको इतनी बात इस पर ध्यान देना है। थर्टी टू क्वेश्चन है, विश्व आर्थिक फोरम का आयोजन कहाँ हुआ? देखिए अभी पचासवां हाल ही में विश्व आर्थिक विश्व आर्थिक फोरम का आयोजन किया गया, ये हुआ था दावोस। अब दावोस है कहाँ? तो दावोस जो है वो स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में दावोस है। ये सारे क्वेश्चंस आपके जनवरी 2020 के हैं, तो आप लोग एक बार उसको रिवाइज भी कर लीजिएगा और देखिएगा कि मुझे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं जनवरी के। तो डब्ल्यू ई एफ अभी हमने बताया कि वर्ल्ड इकोनॉमिक जो फोरम होता है ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स को कंडक्ट करवाता है, ठीक है। और इसका जो मुख्यालय है वो भी हम ध्यान दे देखते हैं इस क्वेश्चन के माध्यम से। देखिए मुख्यालय जो है वो कहाँ पे? जिनेवा में है। और स्थापना इसकी कब हुई थी? उन्नीस सौ इकहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी और मुख्यालय जो है वो जिनेवा में है। और इसका आयोजन कहाँ हुआ था? दावोस में हुआ था। दावोस कहाँ पे? स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। पचासवां संस्करण था इसका, पचासवां संस्करण, और दावोस में इसकी इसका संस्करण हुआ था और पचासवां हुआ था और मुख्यालय जिनेवा में है और उन्नीस सौ इकहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। आपको इतनी बातें इससे याद रखनी है। थर्टी टू को थर्टी थ्री क्वेश्चन है, यू, यूरोपीय संघ ईयू, ठीक है, यूरोपीय संघ से बाहर हुआ, ठीक है। यूरोपीय संघ से अभी ब्रिटेन जो है वो बाहर हो गया। देखिए यूरोपीय सदस्य में पहले यूरोपीय जो संघ है उसमें अट्ठाईस सदस्य थे, लेकिन जो ब्रिटेन है वो बाहर हो गया, तो अब कितने सदस्य बने बचे हैं? टोटल ट्वेंटी सेवन। तो आपसे ये भी पूछ सकता है कि यूरोपीय संघ में कुल टोटल कितने सदस्य हैं, तो आपको ऑप्शन देगा twenty eight, twenty nine, twenty seven, thirty. तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? ट्वेंटी सेवन सदस्य। और कौन बाहर हुआ? ब्रिटेन जो है वो बाहर हो गया। थर्टी फोर क्वेश्चन है, यूरोपीय संघ के सदस्य में कितने देश हैं? तो अभी हमने बताया ट्वेंटी सेवन देश हैं, ठीक है, ट्वेंटी एट थे बट अब कितने हुए? ट्वेंटी सेवन देश जो है बचे हुए हैं।
थर्टी फाइव क्वेश्चन है, इकहत्तरवां गणतंत्र दिवस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि किस देश के राष्ट्रपति थे? तो हम लोगों को पता है कि ब्राज़ील के जो मुख्य अतिथि थे, ब्राज़ील के, वो हमारे यहाँ इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस में मुख्य अतिथि के रूप में चुने गए थे, राष्ट्रपति के रूप में आए थे। और उनका पूरा नाम क्या है? मेसियस बोल बोल्सनारो, ठीक है। तो क्या नाम है? मेसियस बोल्सनारो। तो आप लोग बोल्सनारो लास्ट में देखिएगा तो आप लोग टिक कर दीजिएगा। वो ब्राज़ील के राष्ट्रपति थे और हमारे यहाँ इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में आए थे, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर होगा ब्राज़ील। थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, ग्रेमी पुरस्कार का आयोजन किस देश में किया गया? तो अभी हाल ही में ग्रेमी पुरस्कार का आयोजन किया गया सिक्सटी टू में, ठीक है, सिक्सटी टू में ग्रेमी पुरस्कार का आयोजन किया गया। अब देखिए आप लोग को ये माइंड में आ रहा होगा भाई ग्रेमी पुरस्कार रिलेटेड किससे है? तो संगीत के क्षेत्र में ग्रेमी पुरस्कार दिया जाता है। किस क्षेत्र में? संगीत के क्षेत्र में ग्रेमी पुरस्कार दिया जाता है। और ये जो है लॉस एंजलिस, ठीक है, वहाँ पे इस, इसका जो है आयोजन हुआ था सिक्सटी टू में ग्रेमी पुरस्कार का। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ए हो जाएगा, लॉस एंजलिस। और कौन सा था? सिक्सटी टूवां संस्करण था और संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। कई बार तो यही पूछा गया कि ग्रेमी ग्रेमी जो पुरस्कार है वो किससे रिलेटेड है, संगीत के क्षेत्र से कि पत्रकारिता पत्रकारिता के कि साहित्य के? तो आपको बताना है संगीत के क्षेत्र से रिलेटेड है। थर्टी सेवन क्वेश्चन है, देश का पहला पशु युद्ध स्मारक कहाँ बनाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो मेरठ में पहला पशु युद्ध स्मारक बनाया गया है मेरठ में। थर्टी टू थर्टी एट क्वेश्चन है, रूस के प्रधानमंत्री हैं, तो रूस के प्रधानमंत्री कौन है? देखिए व्लादिमीर पुतिन जो है राष्ट्रपति हैं, तो उन्होंने प्रधानमंत्री चुना है। तो उनका पूरा नाम हमें बताना है कि वो कौन है रूस के जो हमारे आ, क्या कहते हैं प्रधानमंत्री। तो उनका पूरा नाम है मिसाइल मिनसाशिन, ठीक है, मिसाइल मिश मिनशासिन जो उनका नाम है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो बी होगा। ट्वेंटी नाइनवा सरस्वती सम्मान किसको दिया गया? तो हमें ये बताना है कि ट्वेंटी नाइनवा हाल ही में भी सरस्वती सम्मान दिया गया, और तो वो किसे दिया गया था? तो दिया गया था आपका मनोज मोही, वासुदेव मोही को दिया गया, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो सी होगा। तो वो पूछा जाएगा, कभी कभी ये पूछा गया है, कभी तो आपसे यही पूछा गया है कि जो इनको दियो दिया गया है वो क्या कहते हैं, किस भाषा में दिया गया, तो इनको सिंधी भाषा में दिया गया है, ठीक है, सिंधी भाषा में। तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि ट्वेंटी नाइनवा सरस्वती सम्मान जो है वासुदेव मोही को दिया गया और किस भाषा में, सिंधी भाषा में दिया गया। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो सिंधी भाषा होगा और वासुदेव मोही।
फोर्टी क्वेश्चन है, आरबीआई द्वारा मनी ऐप संबंधित है। मनी ऐप किससे संबंधित है? तो देखिए पहला है नकली नोटों की पहचान करने में, बी है डिजिटल डिजिटल भुगतान से, सी है दृष्टिबाधित लोगों के लिए। तो जो मनी ऐप है वो दृष्टिबाधित लोगों के लिए, ना ये ना ये है, ठीक है, लेकिन लग रहा है मनी ऐप इससे रिलेटेड होगा, डिजिटल भुगतान या नकली नोटों की पहचान में। तो जो मनी ऐप है वो दृष्टिबाधित लोगों के लिए, तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो सी होगा। जो दृष्टिबाधित लोग होते हैं वो देखिए नोटों को पहचानने में असक्षम होते हैं, ठीक है। तो जो आरबीआई ने इसीलिए मनी ऐप का आ, मनी ऐप बनाया है जिसके द्वारा दृष्टिबाधित लोगों के लिए सुविधा होगी। तो इसका सी ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट होगा। फोर्टी वन क्वेश्चन है, Oxford Hindi word of year में 2019 किसे चुना है? तो ये बताना कि ऑक्सफोर्ड ने किस शब्द को हिंदी वर्ड ऑफ ईयर चुना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा संविधान। संविधान को ऑक्सफोर्ड ने हिंदी वर्ड ऑफ ईयर चुना है, तो इसका ए ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। फोर्टी टू क्वेश्चन है, वह अंग जो प्रोटीन का पूरा पाचन करता है। तो देखिए प्रोटीन का पाचन कौन अंग करता है? देखिए स्टार तो प्रोटीन का पाचन होता है आमाशय से, ठीक है, आमाशय से हमारे प्रोटीन का पाचन स्टार्ट हो जाता है, लेकिन अंत जो होता है वो छोटी आंत में होता है। और इसमें पूछा गया पूरा पाचन कौन करता है, तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो आंत होगा, ठीक है, छोटी आंत करता है। फोर्टी थ्री क्वेश्चन है, आमाशय में भोजन के जीवाणु को नष्ट कौन करता है? देखिए आमाशय में हमारा भोजन क्या होता है, अम्लीय होता है, ठीक है, अम्लीय बन जाता है। और उसमें क्या होता है, एच सी एल जो होता है, एच सी एल जो होता है वो क्या करता है, भोजन को अम्लीय बनाकर क्या करता है, भोजन भोजन के जो जीवाणु हैं उन्हें क्या कर देता है, नष्ट कर देता है। तो डी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा H C L. Forty four question है, पचे पदार्थों के पोषक पदार्थों का अवशोषण मुख्यतः होता है। तो छोटी आंत जो है वहाँ पर क्या होता है, पोषक पदार्थों का अवशोषण होता है, तो बी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। फोर्टी फाइव क्वेश्चन है, जहाँ वसाओं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन का पाचन पूर्ण रूप से होता है। देखिए अगर आपसे पूछे कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन कहाँ नहीं होता, तो आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है, ठीक है, आमाशय में कभी भी कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है। प्रोटीन का पाचन आमाशय से स्टार्ट होता है, लेकिन तीनों का पाचन कहाँ पर होता है ये पूछा गया, तो जो छोटी आंत है वहाँ पर क्या होता है, वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन तीनों का पाचन होता है। और छोटी आंत में भी हमने और पढ़ा था क्या होता है, पोषक पदार्थों का अवशोषण भी छोटी आंत करता है, तो बी इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। फोर्टी फाइव क्वेश्चन है, लिगामेंट जोड़ता है। लिगामेंट क्या होता है? तो लिगामेंट जो होता है वो हड्डी को हड्डी से जोड़ता है, ठीक है। और जो आपका टेंडन होता है वो क्या करता है, टेंडन जो होता है वो हड्डी को मांसपेशियों से जोड़ता है और लिगामेंट जो होता है हड्डी को हड्डी से जोड़ता है। तो हड्डी को पेशी से जोड़ने वाला क्या होता है, कांडरा बोलते हैं या इंग्लिश में टेंडन बोलते हैं उसको।
फोर्टी सेवन क्वेश्चन है, रक्त कोशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं? तो हम लोगों को पता है हमारे शरीर में तीन प्रकार की रक्त कोशिका होती हैं, लाल रक्त कोशिका और वाइट, और तीसरा क्या होता है प्लेटलेट्स, रुधिर प्लेटलेट्स। तो हमारे यहाँ तीन प्रकार की रक्त कोशिकाएं होती हैं, तो ए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। फोर्टी एट है, यूरिया का संश्लेषण होता है। तो यूरिया का जो संश्लेषण होता है वो यकृत में होता है। और यकृत में एक चीज़ और बहुत पूछा जाता है, यकृत में ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट किया जाता है। किसमें? ग्लाइकोजन में, ठीक है। तो यकृत से हमें दो चीज़ याद रखना है, यही इसमें क्या क्या होता है, यूरिया का संश्लेषण होता है और ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट किया जाता है। तो दो हमें क्वेश्चन अक्सर देखने को मिलते हैं यकृत से, ये हमें याद रखना है। तो इस प्रकार जो है हमारे 48 क्वेश्चन का जो सीरीज है वो कंप्लीट होता है यहाँ पर। और आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आप अपने आंसर जो है वो ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने सही क्वेश्चन हैं। तो आप लोग प्लीज़ प्लीज़ चैनल को शेयर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंडों को आप लोग शेयर कर दीजिएगा और उनसे बोल दीजिएगा कि वो सब्सक्राइब कर लें चैनल को। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ क्या कहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड को भी शेयर और सब्सक्राइब करने को बोलिएगा। और आई होप आप लोगों को लेक्चर समझ में आया होगा, अच्छे से समझ में आया होगा। तो मैं अपने लेक्चर को यहीं पे समाप्त करती हूँ। लेकिन आज का जो एक क्वेश्चन है मैं आपसे पूछती हूँ, अगर आपने वीडियो को बहुत ही अच्छे से देखा है तो आप लोगों को पता होगा कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष, सॉरी क्वेश्चन जो है आपका, कार्य संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो आप लोग इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर दीजिएगा और आपने कितने क्वेश्चन राइट किए 48 में ये भी ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। तो मैं अपने लेक्चर को यहीं पे समाप्त करती हूँ। थैंक यू, धन्यवाद।